हेलो अबरिवन वेल्कम बेक टो माइ चैनल माइ इंडियन किचिन तो फ्रेंज आज के वीडियो में मैं अपना किचिन क्लीनिंग का रूटीन आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ तो लंच और ब्रेक फास्ट बनाने के बाद मैं अपने किचिन को किस तरीके से क्लीन करती तो उसी का वीडियो आज में शियर करने जा रही हूँ और उम्मीद करती हूँ आप कोई वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और आप इसे सेयर भी कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करने जिससे नए वीडियो का अपडेट आपको मिल जाएगा और वीडियो से रिलेटेट कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं और आप अपने सजेशन्स भी दे सकते हैं कमेंट्स के तो चली स्टार्ट करते हैं तो अज की वीडियो में मैं किचिन क्लीनिंग का रूटीन शेयर करने जा रहे हूं अभी अभी मैंने ब्रेकफास्ट तयार किया है और उसके बाद किचिन काफी फैला हुआ है तो सबसे पहले समान को उसकी जगे पर रख देंगे और उसके कर दिया है तरीके से अब सिंक वाल एरिया पर आ जाते हैं यहां पर भी सामान विखरा हुआ है तो पहले मैं इसे सैट करें जो भी एक्स्टा सामान है उसको हटा दूँगे और उसके बाद इस हिस्से की भी क्लीनिंग स्टार्ट कर दूँगे तो एक बॉटल यहां पर उसके उन सब को क्लीन करूंगे और उसके बाद फिर मैं काउंटर को क्लीन करना स्टार्ट करूंगे तो गेस्टोर वाले एरिया में क्लीनिक करने के बाद उधर कंटेनर को सैट करने के बाद समान को जगे पर रखने के बाद मैं बरतंद होना स्टार्ट करती हूं और उसके अभी मैंने पराँठे बनाए थी चाय बनाई थी तो यह सब बरतन बरतन बहुत ज्यादा नहीं है अभी क्योंकि जब लंच तैयर करते हैं तो उसके बाद काफी सारे बरतन निकल जाते हैं अभी सिर्फ चाय की बरतन हैं तो मैं उन्हें साफ कर देती हूं तो मैंने डिश्ट्रोप लगा दिया है इनके उपर और इसके बाद इन्हें पानी से वाश कर लूँगे तो पहले काउंटर को धो लीती हूँ सारे बतन मैंने सिंक पे रख लिए है और अब बतनों को धोकर मैं एक बास्किट में रखती जा रही हूँ ताकि इनमें से जो भी एक्स्टा वाटर है वो निकल जाएगा तो काउंटर पर मैंने एक बास्किट रखी हुई है इसे मैं बाद में हटा देती हूँ पहले सारे बतन दोकर मैं बास्किट में सेट कर दूँगी अगर आपके वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्रा अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक जरूर करें और आप इसे शेयर भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ तो अभी मैंने सारे बतन दो लिये हैं और उसके बाद सिंग को क्लीन करना भी बहुत जरूरी है तो इसे भी मैं डिस्टोप से सा आपड़े में और स्पॉंज को भी मैं सपॉंज को अच्छे से वॉष कर देना चाहिए स्पॉंज को अब सारे टैप्स और सिंग को भी अच्छे से वॉष कल दूँगे तो यह कंदेम में प Allena कंटेनर करने के बाद में से पोंज वईप से क्लीन कर दूंगी ताकि पानी साफ हो जा struggled को OFF कि काफी आता है से चलीनिंग बहुत आता होती है इसे बीच-बीच में मैं दू करना रही हु करना अ कि मैं काूँंटर को क्लीन कर रही हूं तो अभी मैं पहले इब वर अभी मैं पहले पाणी के बाद gri person इंग बहुँा पानी गिर पी देटा है नुसकर भाद प्रोटी रहती हूँ यह एरिया सुखा रहना चाहिए और जम्स तभी क्रो करते हैं जब मॉस्चर रहता है तो काउंटर को मैं क्लीन कर देती हूं पूरा और यहां पर मैंने छोटे बरतन प्लेट्स और बाउल्स ग्लास का बगरा लगाए हुए हैं तो यहां पर पी थोड़ा बहुत पानी है तो इसे मैं साफ कर रहे हूं आरो को भी क्लीन कर देती हूं साथ की साथ और इसके बाद बास्केट से जो भी बरतन हैंक करने हैं उनको हैंकर देती हूं और बाकी बरतन में नीचे कबड में रख देती हूं यहां पर पैन वगरा जो भी है उनको पॉंच करके यहां लगा और बाखी बच्चे को बत्र बत्रली बगरा वो नीचे रख देती हूँ मैं और बास्केट को इतम खाली करके फटा देती हूँ हमसे ताकि काउंटर पर स्पेस बन सके मैं ज्यादा समान काउंटर पर नहीं रखती हूं और इस सब बर्तन में नीचे रख दूंगी बासके खाली हो गए इसे भी पहुंच करके मैं इसे इनके कबर्ड में रख देती हूं नीचे की तरफ और इसे मैं सिर्फ बर्तन दोने के टाइम पर ही यूज़ करती हूं तैकि एक्टा वाटर निकल जाए और ये काउंटर थोड़ा सा पानी रह गया है तो इसे साफ कर दूंगी मैं और इस तरीके से पूरा देचिन का काउंटर क्लीन हो जाएगा काफी स्पेस बच जाता है इसके उपर और इसके बाद इसे क्लीन करना असान हो जाता है अगर समान ज्यादा पड़ा रहता है तो मुश्किल होता है आँ यहां पर मैंने शूद्व अगरा रखी है चोटी वाली और वड़ी स्पूंस मैंने उपर लगा रखी है तो गेस्टो पो मैंने पहले क्लीन कर दिया था अभी इसके स्टैंड्स को पहुंच करके मैं लगा दूंगे और फिर बाद मैं मुझे लंच के तयारी करने है इ बेख़स बनाने के बाद जो भी समान काउंटर पर पड़ा था बरतन धुने बाले मैंने सिंक वे रख दिये थे बागी जो भी लेफ्ट ओवर फूर्ट था मैंने रख दिया था फ्रिज में और उसके बाद मैंने कंटेनर्स को भी साफ कर दिया था थोड़ा सा पॉंच देती उनको भी और यह दिखे ऊवराल लोग में आपको दिखा देती हूं आक क्लेनिंग तो यह रैक में थोड़े बॉल्स बने उए तो जो भी पानी गिरता है वो जिंक में गिर जाता है तो छोटी बर्तबंद डारेक दिश्यमें लगा देती हूं बड़े मैं बास्किट में रख देती हूं तो यह काउंटर पूरा सेट हो गया है और इसको मुझे 20 मिनट का टाइम लगा है सेट करने में और बरतन दोने में थोड़ा सा ज्यादा टाइम लग जाता है अधर्वाइस जंदी से क्लीनिंग हो जाती है नीचे के कवर्ड भी मैं साफ कर कर देती हैं साथ के साथ अगर उनको apron कुछ बगिरा जाते हैं तो और विकशन के उपर जो कबड्स हैं उनको बीग मैं साथ कि साथ क्लीन कर देती हूं और व recycling करचे हूं और आसा करन के से इस्टिक ही नहीं होती है ज्यादा गदब्वर नहीं पढ़ते हैं मैं व्यक्त लि तो हमें काफी ज्यादा मेहनद करनी परती है और किचिन ज्यादा गंदा दिखता है तो मैं उने डेली साफ कर देती हूं तरीके से मैंने सेट कर लिया है किचिन को तो उम्मीद करती हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा